चरणों में।
हे भोलेनाथ प्रणाम
आपके चरणों में। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे भोलेनाथ प्रणाम आपके चरणों में।
हे भोलेनाथ प्रणाम आपके चरणों में।
हे भोलेनाथ प्रणाम आपके चरणों में।
हर हर महा। तो भगवान वेदव्यास जी लिखते हैं, सारे तीर्थों को, सारे पुण्यों को, सारे नदी तालाब सरोवर कुंडों को लाकर शिव महापुराण की कथा में रख दिया जाता है। जो जीव शिव पुराण की कथा में पहुंचता है उसको सारे तीर्थों का पुण्य फल अपने आप मिल जाता है। तो अब तुम्हें को कहीं जाने की जरूरत नहीं है। बद्री, केदार, रामेश्वर, द्वारका, जगन्नाथ, वृंदावन, गोकुल, बरसाना, नंदगांव, सब एक ही। तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, सब उसी में समाया हुआ है, बस उसी में प्रकट हो गया। उसको पहचान लो, पर पहचान के भी नेत्र होना चाहिए। हीरा को परखइयो राम कोई नहीं रहे, हीरा का परखदार कोई नहीं मिलेगा संसार में। बहुत कम लोग होते हैं जो हीरा को परख सकते हैं। तुम दस लाख का हीरा भी हाथ में पहन के घूम लो तो भी अगर किसी को जो, जो नहीं जानता उसको बताओगे तो वो कहते हाँ पत्थर तो है दस लाख का, दस लाख का हीरा बताओ, जबरदस्ती बेवकूफ बना। और जो परखैया होगा उसको बताने की जरूरत नहीं रहेगी, दस लाख के हीरे को पहचान जाएगा। पर परख के नेत्र भी तो हो, परखैया भी तो हो कोई जो शंकर को परख ले, शिव शंकर को जान ले कि शंकर जैसा दुनिया में कोई नहीं। अड़भंगा, दिगंबरा, भूतेश्वर, उसको पहचान। ऋषि का तेरे कर्म का भोग तुझे भोगना पड़ रहा है। ऋषिका कहती है अभी तो मेरा बचपन है, युवानी, अधेड़ी, वृद्धावस्था आएगी, तब तक क्या होगा, क्या होगा? आप लोगों ने एक लाइन एक आरती में गाई होगी, कौन सी लाइन? सतियों के सत को सवारती। लाइन गाई है कि नहीं गाई कभी? अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय हो।
तेरे भक्त जनों पर माता भीड़ पड़ गई भारी, दानव दल पर टूट पड़ो मां करके सिंह सवार। मारा सो सो सिंगों से तू बलशाली, अष्ट सतियों के सत को। बहुत ध्यान देना महाराज इस लाइन पर। सतियों के सत को संवार रही है। सुहागन होकर भी जो अपने पथ से ना डिगी, और एक वैधव्य पथ को पाने के बाद भी जो ना डिगी। ऋषिका को देखकर शंकर कह रहे हैं तू चिंता मत कर, अगर तूने मेरा अनुमोदन करा है, भले तू बाल्यावस्था की वैधव्य है, तेरे पिता ने शिवलिंग दिया है, शंकर भगवान को तुझे प्रदान दिया, तो तू उसका स्मरण कर। कैसे निकलेगी मेरी युवानी अवस्था, कैसे निकलेगी मेरी अधेड़ी अवस्था, कैसे निकलेगा मेरा बूढ़ा। शिव कहते हैं चिंता न कर। शंकर का भजन करने वाले का, शिव का अनुमोदन करने वाले का बाल बांका नहीं हो सकता साहब, बाल बांका नहीं। पहले के समय में ये बड़ी बड़ी जो बीमारियां आजकल चल रही ना, कैंसर की बीमारी हर किसी को हो जाती है। पहले तो बुखार जैसा कैंसर हो गया आज के जमाने में, बुखार जैसा। हर चार घर के बाद में किसी को सुन लो भैया उसको गठान निकली और उसमें ये हो गया, तुरंत हर चार घर में छह घर के बाद कैंसर की बीमारी ऐसी हो गई जैसे बुखार की बीमारी हो। लीवर किडनी इतनी जल्दी फेल हो रहा है कि लोगों को मालूम ही नहीं पड़ता रहा ये बीमारी कहां से आ जाए। महाराज उसका एक कारण था, लोग शंकर से बहुत दूर हो गए और प्रपंच में पड़ गए, प्रपंच में पड़े। पहले लोग मस्तक पे त्रिपुंड लगाते थे, आजकल तो लोगों ने छोड़ दिया, कोई यू मार का तिलक लगाए, कोई बिंदी लगाए, पर लोग त्रिपुंड नहीं लगाते। पर आज भी आप किसी भी देवता को देखना वो त्रिपुंड ही लगाता मिलेगा। तिरुपति में जाकर वेंकटेश भगवान को देखो, तीन रेखा, दो सफेद एक लाल, त्रिपुंड है, बस आड़े की जगह खड़ा है। नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी को देखो, गोवर्धन नाथ जी को देखो, उनका ऐसा तिलक है, पर त्रिपुंड सोने की तीन रेखा अलग उनके मस्तक पर नजर आती।
पहले लोग महामृत्युंजय का भजन भी नहीं करते थे तो मस्तक पर चंदन का त्रिपुंड लगा लेते थे, गले में एक रुद्राक्ष का मन का पड़ा रहता था। कितना मन का? एक मन का पड़ा रहता, भीतर हृदय चित्त से लगा हुआ, हृदय चित्त से। और जब दुनिया के लोग भोजन ग्रहण करते थे, पानी पीते थे, तो रुद्राक्ष को डालकर फिर जल को ग्रहण कर लेते थे। आज भी जो संत होते हैं, साधु होते हैं, सन्यासी, तपस्वी, जो सुंदर कंठी पहनते हैं और भगवान का प्रसाद नहीं है, मान लो तुलसी की कंठी पहने हुए हैं, तो वो जल में उस कंठी का भाग डालकर उसका जल छींट कर फिर ग्रहण करते, उसको शुद्ध करने का। अगर रुद्राक्ष का एक मनके का पानी भी, एक मनके का पानी भी अगर हमारे जीवन में हम आचमन कर रहे हैं तो उसका फल ये होता है कि उससे ये बड़ी बड़ी बीमारियां, रोग छूट जाते हैं, बीमारी रोग समाप्त। आज भी कैंसर की बीमारी का इलाज अगर कहीं पर है तो वो शंकर के धाम में ही है। जब हम केदारनाथ जी जाते हैं तो केदारनाथ जी से नीचे गौरी कुंड है। कौन कौन गया है? गए हो गौरी कुंड? गौरी कुंड तक तो आप लोग गए हो। तो गौरी कुंड से ऊपर केदारनाथ मत जाओ, गौरी कुंड से लेफ्ट में बारह किलोमीटर की दूरी पर त्रिजुगी नारायण। कौन से नारायण? जम के बोलो, त्रिजुगी नारायण, जहां पर शंकर और सती का विवाह हुआ था। आप लोग कोई ना कोई गए भी होंगे, गए हो आप लोग? त्रिजुगी नारायण, वहां शिव और सती का विवाह हुआ था। वहां पर शंकर और सती के विवाह की अग्नि आज भी जल रही है, आज तक वो अग्नि समाप्त नहीं हुई। सती का विवाह सतयुग का, कौन सा युग का? सतयुग। अब सतयुग के बाद में निकल गया त्रेता, द्वापर और ये कलयुग। और वो सती के विवाह की अग्नि आज तक समाप्त नहीं हुई, आज तक। तो पूछा, स्वयं शिव शंकर से पूछा भगवान विष्णु ने, सती तो समाप्त हो गई, जलकर भस्म हो गई, पार्वती के रूप में अवतार हो गया, आपका फिर विवाह हो गया, तो ये आपने सती के साथ जो भांवर ली थी, फेरे लिए थे, तो इस अग्नि को प्रकट क्यों रखा है, किस लिए, क्यों? भगवान शंकर कहते हैं, सती का जो जन्म है उस जन्म का वर्णन मैं नहीं कर सकता, पर इतना जरूर कहता हूं कि सती के जन्म से भी एक सीख है। सती का जन्म जैसा अवतरण तो पार्वती ने भले अवतार ले लिया, पर सती जैसी नहीं बन सकती। जो सती मेरे लिए, किसके लिए? मेरे लिए अपने बाप के घर में प्राणों को त्याग देती है, उस सती से मैंने विवाह करा था तो उस अग्नि को मैं ठंडा नहीं होने दूंगा। वो सती मेरे हृदय चित्त में समाहित है। आज भी त्रिजुगी नारायण में शिव और सती के विवाह की अग्नि जल रही है। आज भी माता सती ने भांवर ली थी शंकर जी के साथ में, तो चलने पर माता सती की एड़ी से सात कुंड बन गए थे, जो अग्नि कुंड के पीछे की ओर सात कुंड। उन सात कुंड का पानी बोतल में भर के लिया, शीशी में लिया, और जिसको कैंसर जैसी बीमारी है उसको सुबह सुबह खाली पेट एक एक ढक्कन वो पानी देना चालू कर दो, कैंसर समाप्त हो जाएगा, वो व्यक्ति फिर ठीक हो जाएगा। ना कीमो की जरूरत पड़ेगी, ना थेरेपी की जरूरत पड़ेगी, ना ऑपरेशन। कर कर देखिए। शिव सती का संबंध ही कुछ आनंद सुख के दिन। तुम बड़े से बड़ा रोग भी अगर किसी को है तो उसका इलाज मेरे शिव के चरणारविंद में है महाराज। अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल। शंकर का अनुमोदन करने वाला, शिव का स्मरण करने वाला, शिव का भजन करने वाला कभी दबता नहीं महाराज, कभी दबता। एक वो भजन हम कई बार थोड़ा सा एक लाइन कई बार कहते हैं, और आप लोगों के लिए भी वो एक, एक लाइन आपके लिए भी। काल क्या करेगा महाकाल के आगे, क्या कर लेगा वो काल। एक कर लूंगा दो दो हाथ,
कर लूंगा दो दो बात में उस काल के आगे, वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे,
वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे,
वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे,
वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे।
कर लूंगा दो दो बात में उस काल के आगे,
कर लूंगा दो दो बात में उस काल के आगे,
वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे,
वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे,
महाकाल के आगे,
महाकाल के आगे।
जय हो।
रुतबा है भोलेनाथ का देवों के अफसर,
देवों के अफसर, देवों के अफसर।
बैठे हैं समाधि में वो गोरा के हर हर,
गोरा के हर हर, गोरा के हर हर।
चम चम चमकता चंद्रमा शिवभाल के आगे, चम चम
चमकता चंद्रमा शिवभाल के आगे।
फीके पड़े सब माल मुंड माल के आगे, फीके पड़े सब माल मुंड माल के आगे।
वो काल क्या
करेगा महाकाल के आगे, वो काल क्या करेगा महाकाल के आगे, के आगे, महाकाल के आगे, महाकाल के आगे, काल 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 के आगे, महादेव।
महाकाल ओ महा ओ महा ओ महा ओ महा ओ महा ओ महा हर हर क्या करे वो काल भी। शंकर के आगे सब हारे हुए हैं साहब। कल कथा में कहा था आपको एक बात याद है, लोहे से ज्यादा अग्नि तेज, अग्नि से ज्यादा पानी तेज, पानी से ज्यादा मनुष्य तेज, मनुष्य से ज्यादा बीमारी तेज, और बीमारी से ज्यादा महा स्वयं शिव। ऋषिका, भले तू बेधव्य है पर तू शंकर का अनुमोदन कर। सुन, तेरे सातित्व को डिगने नहीं दूंगा, ये विश्वास है। और सुन ऋषिका, जो नारी बेधव्य होकर भी अगर मेरा अनुमोदन करती है, अगला जन्म बेधव्य का नहीं पाती, वो पूर्ण सुहागन बनकर अपने पति के लोक को चली जाती है। अगला जन्म नहीं पाती वो वैधव्य का, उस जन्म से मुक्त है, जन्म से वो जन्म से परे परिणता।
और मेरा आप सबसे निवेदन है, प्रयास करा करो, साल दो साल के अंदर ऐसा प्रयास करा करो, कथा सत्संग में, भजन कीर्तन में सौभाग्य की चीजें बांटा करो। अखंड सौभाग्यवती जाने का सबसे सुंदर तरीका। कुछ बिंदी ले लो, बिंदी दे दो, कुछ कुंकू दे दो, हल्दी दे दो, मेहंदी दे दो। तुम दुनिया का दान करती हो, पुण्य करती हो, सत्कर्म करती हो, खूब ब्राह्मणों को भोजन भी कराती हो, खूब मंदिर में दान भी देती हो, मना नहीं है, पर अखंड सौभाग्यवती जाने का स्कंद पुराण में सबसे सुंदर तरीका रखा है कि सौभाग्य का दान भी देने से नारी अखंड सौभाग्य लेकर मांग भरी हुई जाती है, कभी मांग सुनी नहीं जाती। प्रयास करा अखंड। कभी अपने पर्स में दस बीस पत्ते बिंदी के रख लिया करो, काली बिंदी नहीं, लाल। कभी अपने पर्स में कुंकू की डिब्बी रख लिया करो, दे ले, सौभाग्यवती प्रदान करो। अखंडता का भाव होता है महाराज। यदि आपने मुंबई में जो स्कंद पुराण हुई थी उसको आस्था चैनल पर जब आई थी तो आप लोगों ने देखा होगा, तो उसमें हमने सात चीजों का दान बताया था। अगर आप लोगों ने सुना हो कि वो नारी उन सात चीज का दान दे देती है तो कभी।